वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा। निर्विघ्नं कुरु मे देव। सर्वकार्येषु सर्वदा। सर्वकार्येषु सर्वदा।
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं Bhagwati Ma'am Pranav Seva Sanstha में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में कक्षा पाँच के Hindi विषय में इकाई आठ भरत मिलाप पढ़ाऊंगी, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ इकाई आठ भरत मिलाप। विद्यार्थी मित्रों, भरत मिलाप में यहाँ रामायण का वर्णन किया गया है। विद्यार्थी मित्रों, रामायण की रचना महर्षि वाल्मीकि ऋषि ने की थी, तो यहाँ रामायण का इस इकाई में वर्णन किया गया है, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। भरत मिलाप। माता पिता की आज्ञा का पालन करने हेतु राम वन में गए, उनके साथ सीता भी गई। भरत को इस बात का पता चलने पर वे अयोध्या के सिंहासन पर नहीं बैठे, अपितु सिंहासन पर राम के खड़ाऊ रखकर उन्होंने सेवक की भांति राजकाज किया। इसलिए कहा है, भाई हो तो भरत जैसा। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ इस इकाई में बताया गया है, रामायण का वर्णन किया गया है। जब राम, लक्ष्मण और सीता जब वन में चौदह वर्ष का वनवास करने वन में जाते हैं, तब भरत उनको मनाने के लिए वन में जाते हैं। इसका यहाँ वर्णन इस इकाई में किया गया है। तो चलिए हम इस वीडियो को देखें।
वन का एक भाग, कुटिया के बाहर राम और सीता बैठे हुए हैं। पास ही धनुष बाण लिए लक्ष्मण खड़े हैं। राम ने कहा, भाई लक्ष्मण, जरा देखो तो यह आवाज कहाँ से आ रही है? लक्ष्मण ने कहा, इधर उधर देखकर, प्रभु सामने से कुछ लोग आते दिखाई दे रहे हैं। राम ने कहा, कौन लोग हैं? जरा ध्यान से देखो। लक्ष्मण ने कहा, ध्यान से देखकर, अरे यहाँ तो भरत है, साथ ही बहुत से लोग हैं, हमें सावधान हो जाना चाहिए, शायद वे लोग लड़ने के लिए आ रहे हैं। राम ने कहा हंसते हुए, भाई लक्ष्मण, तुम तो बिना बात शक करने लगते हो, इतने वर्ष साथ रहकर भी भरत को नहीं पहचाना। लक्ष्मण ने कहा उत्तेजित होकर, पहचाना क्यों नहीं, उसी माँ का तो बेटा है जिसने वनवास दिलाया। सीता ने कहा, इसमें बेचारे भरत का क्या दोष? लक्ष्मण ने कहा, लीजिए सब लोग इधर ही आ रहे हैं। भरत दौड़ते हुए कुटिया के निकट आते हैं। उनकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। वे राम के चरणों में पड़ते हैं। राम भरत को उठाकर गले लगाते हैं। भरत ने कहा रोते हुए, मुझे क्षमा कीजिए प्रभु, आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं, आप मुझसे बड़े हैं, आप ही को राजा बनना चाहिए, मैं आपको लेने आया हूँ, आप सब अयोध्या चलिए। इस नगरवासियों की भी यही इच्छा है, निराश न कीजिए प्रभु। राम ने कहा, भाई भरत, मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसन्न हूँ, किंतु मैं माता पिता की आज्ञा का पालन करने हेतु वन में आया हूँ, वनवास पूरा करके ही लौटूंगा। एक नागरिक ने कहा, नहीं प्रभु, आपको हमारे साथ चलना ही होगा, आपके बिना प्रजा दुखी है, प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्तव्य है। राम ने कहा, नगरजनों, इस समय माता पिता की आज्ञा का पालन करना मेरा सबसे बड़ा कर्तव्य है। भरत मेरा भाई है, जब तक मैं वनवास पूरा करके न लौटूं तब तक भाई भरत आप सबके सुख दुख का ध्यान रखेगा, आप उसे राजा माने, यह मेरा आदेश है। भरत ने कहा कुछ सोचकर, अच्छा प्रभु, जैसी आपकी आज्ञा, पर मेरी एक विनती है, उसे स्वीकार करें। राम ने कहा, बोलो क्या चाहते हो?
भरत ने कहा, मुझे आप अपने पाँव की खड़ाऊ दे दे। राम ने कहा, खड़ाऊ? खड़ाऊ का क्या कर, क्या करोगे? भरत ने कहा, इन्हें सिंहासन पर रखकर आपके लौटने तक सेवक की तरह राजकाज करूंगा। भरत का प्रेम देखकर रा, राम, सीता और लक्ष्मण गदगद हो जाते हैं। रामचंद्र आगे बढ़कर भरत को गले लगाते हैं। खड़ाऊ लेकर भरत तथा नगरजन राम और भरत की जय बोलते हुए विदा होते हैं। विद्यार्थी मित्रों, अब हम अभ्यास का पठन करेंगे। प्रश्न एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को क्या शंका हुई? भरत को आते हुए देखकर लक्ष्मण को शंका हुई कि वे लोग लड़ने के लिए आ रहे हैं। दो, राम को देखकर भरत ने क्या किया? राम को देखकर भरत राम के चरणों में गिर पड़े और उनसे माफी मांगी। तीन, राम अपना वनवास क्यों पूरा करना चाहते हैं? राम माता-पिता की आज्ञा का पालन करने हेतु अपना वनवास पूरा करना चाहते हैं। चार, राम ने नगरजनों से क्या कहा? राम ने नगरजनों से कहा कि जब तक मैं वनवास पूरा करके न लौटूं तब तक भरत ही आपका राजा रहेगा और ये मेरा आदेश है, वो ही आपके सुख दुख का ख्याल रखेगा। पाँच, भरत की जगह आप होते तो क्या करते? भरत की जगह अगर मैं होता तो मैं भरत राम को अयोध्या लेके आता और दूसरा कि और मैं राम के पास वन में रहकर उनकी सेवा करता। दो, कोई रैपर यहाँ चिपकाइए और दिए गए रैपर को देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए कि एक, यह किसका रैपर है? दो, इस रैपर पर क्या कीमत छिपी हुई है? तीन, इसका पैकिंग कब हुआ है? चार, इसका उपयोग कब तक कर लेना चाहिए? पाँच, इसके अलावा रैपर में और कौन सी उपयोगी बातें छपी हुई है? ये सभी यहाँ आपको यहाँ कोष्टक में जब आप रैपर लगाएंगे तब उनसे जुड़े प्रश्नों के उत्तर आपको आपको अपनी नोट में लिखने हैं। तो अब हम प्रश्न तीन देखेंगे। तो प्रश्न तीन, नीचे दिए कोष्टक में से सही संकेत चुनकर लिखिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ कोष्टक में यहाँ कई संकेत यहाँ बताए गए हैं। तो अब हम इस संकेत को हमें नीचे लिखना है। तो पहला संकेत किसका है विद्यार्थी मित्रों? तो पहला यहाँ जो संकेत है वो है हॉस्पिटल का है। यहाँ जो दूसरा चित्र है वो कौन सा है? तो यहाँ जो दूसरा चित्र है तो यहाँ पर कौन सा संकेत है? तो रेलवे क्रॉसिंग आरक्षित का यहाँ संकेत है। यहाँ पर नीचे जो तीसरा संकेत है वो कौन सा है विद्यार्थी मित्रों? तो यहाँ पर तीसरा जो संकेत है वो पैदल यात्री क्रॉसिंग का संकेत है। और जो यहाँ चौथा चित्र बताया गया है विद्यार्थी मित्रों, तो यहाँ साइकिल क्रॉसिंग का यहाँ संकेत है। चार, ऊंची आवाज में पढ़िए और लिखिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ मैं ऊंची आवाज में कुछ शब्द है वो पढ़ूंगी और आपको मेरे साथ भी यहाँ ऊंची आवाज में आपको पढ़ना है। तो पहला शब्द कौन सा है? लक्ष्मण। दूसरा है अपेक्षित। तीन, क्षमा। चार, अयोध्या। पाँच, इच्छा। छः, प्रजा। सात, कर्तव्य। आठ, ध्यान। नौ, प्रभु। दस, इन्हें। विद्यार्थी मित्रों, इस शब्द को आपको बार-बार ही आपको इसे पढ़ना है। विद्यार्थी मित्रों, अब हम स्वाध्याय के प्रश्नों देखेंगे। एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न एक, राम सीता और लक्ष्मण कहाँ गए? राम सीता और लक्ष्मण वन में गए। दो, राम ने नगरजनों को क्या समझाया? राम ने नगरजनों को समझाया कि जब तक मैं वन में से न लौटूं तब तक भरत ही आपका राजा रहेगा। तीन, राम ने भरत को क्या दिया? राम ने भरत को अपने पाँव की खड़ाऊ दी। चार, भरत ने खड़ाऊ लेकर क्या करने का सोचा? भरत ने खड़ाऊ को सिंहासन पर रख दिया और राजकाज करने का सोचा। पाँच, आप अपने भाई के साथ कैसा बर्ताव करते हैं? तो मैं अपने भाई के साथ बहुत ही प्यार भरा बर्ताव करती हूँ और उसके हर एक सुख दुख में उसका साथ देती हूँ। दो, नीचे दिए गए वाक्यों में मैं या मैं लगाकर वाक्य पूरा कीजिए। एक, रोटी को देख बिल्ली के मुंह में पानी आ गया। दो, मैं तुझे रोटी न ले जाने दूंगी।
तीन, मैं कहती हूँ कि यह रोटी मेरी है। चार, दोनों बिल्लियों में झगड़ा हो गया। पाँच, रोटी लेने पहले मैं झपटी थी। तीन, जल, थल और पेड़ों पर रहने वाले पशु पक्षी के नाम अलग-अलग लिखिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ जल, थल और पेड़ों पर रहने वाले पशु पक्षियों को आपको यहाँ नीचे नाम लिखना है। तो पहला है जल में रहने वाले, दूसरा है थल पर रहने वाले और तीसरा है पेड़ों पर रहने वाले। तो विद्यार्थी मित्रों, जल में रहने वाले पशु पक्षी कौन है? तो पहला मगर, दूसरा मछली, तीसरी तारा मछली, चौथी जल सांप और पांचवी बतख। अब थल पर रहने वाले, तो थल पर रहने वाले कौन से पशु पक्षी है? तो गाय, बिल्ली, कुत्ता, भालू, खरगोश। अब तीसरा है पेड़ों पर रहने वाले पशु पक्षी, तो कौन है? तो कौवा, तोता, उल्लू, चिड़िया और मोरनी। विद्यार्थी मित्रों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ये वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।